इस वीडियो में हम Hindi का जो टॉपिक है वर्ण विचार, उसके बारे में पूरा अध्ययन करेंगे। यहाँ पे जिस एग्जाम में Hindi का सिलेबस होता है उसमें एक दो क्वेश्चन वर्ण विचार में से अवश्य आ जाता है, चाहे कोई क्वेश्चन स्वर से आया हो या कोई व्यंजन से या फिर कोई उच्चारण स्थल से क्वेश्चन आते हैं। तो ये जो वीडियो है ये बहुत महत्वपूर्ण है और इस वीडियो में से किसी भी एग्जाम में यदि Hindi का सिलेबस आ रहा है तो उसमें से क्वेश्चन अवश्य आपको मिलेगा। तो आप इस वीडियो को ध्यान से अवश्य सुने और इसको लास्ट तक आप देखें, क्योंकि वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और Hindi की वर्णमाला का जो वर्ण विचार का जो टॉपिक है वो पूरा टॉपिक इस वीडियो में कवर हो जाएगा। आपको कोई भी बुक या कोई भी नोट्स की हेल्प लेने की आवश्यकता नहीं रहेगी। फिर भी यदि आपको कोई और मैटर की आपको रिक्वायरमेंट हो तो आप मुझे कमेंट में लिख सकते हैं। मैं Hindi के ऊपर नेक्स्ट आगे और भी अच्छे अच्छे वीडियो पोस्ट करने जा रहा हूं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ Hindi के आज जो वर्ण विचार है उसका टॉपिक हम लेके यहाँ चल रहे हैं। उसमें फर्स्ट ऑफ ऑल है स्वर, सेकंड नंबर पे है व्यंजन और थर्ड नंबर पे है उच्चारण स्थान कि किस शब्द का उच्चारण कहाँ पे होता है। तो देखिए Hindi के बारे में कुछ बेसिक चीज़ें हम हम यहाँ डिस्कस करेंगे। पहले आ, दो तीन चीज़ें हम डिस्कस करेंगे यहाँ Hindi के बारे में कि Hindi को 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रीय भाषा का दर्जा मिला और इसकी याद में ही Hindi दिवस इसी दिन मनाया जाता है। यानी कि उन्नीस सौ उनचास को राष्ट्रीय भाषा का दर्जा दिया गया Hindi को। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को Hindi को राष्ट्रीय भाषा का दर्जा दिया गया। इसी दिन राष्ट्रीय Hindi दिवस मनाया जाता है। इसी दिन अन्य ग्यारह भाषा भी संविधान सभा में स्वीकार की गई थी। Hindi की मूल भाषा संस्कृत को माना जाता है। अच्छा टॉपिक है ये कि Hindi की जो मूल भाषा है वो कौन सी है? संस्कृत। Hindi की मूल भाषा संस्कृत है। Hindi देवनागरी की लिपि है। Hindi कौन सी लिपि है? देवनागरी की। जो Hindi में हम लिखते हैं वो कौन सी लिपि में लिखा जाता है? देवनागरी की लिपि में। Hindi का पहला उपन्यास विनाश दास है। Hindi का जो पहला उपन्यास है वो कौन सा है? विनाश दास। अब देखिए भाषा क्या होती है। भाषा एक माध्यम होता है। भाषा कोई भी ऐसे तो है नहीं कोई सॉफ्टवेयर है या कोई हार्डवेयर है। भाषा एक साधन है जिसके माध्यम से हम अपने जो विचार हैं, अपनी जो थिंकिंग है उसको हम एक व्यक्ति से दूसरी व्यक्ति को और हम ट्रांसफर करते हैं। उसी जो वो जो माध्यम है वो क्या है कि भाषा है। भाषा वह साधन है जिसके माध्यम से हम सोचते हैं और अपने भाव और विचारों का आदान प्रदान करते हैं।
अब भाषा में वर्ण विचार का बहुत महत्वपूर्ण रोल है, यानी कि वर्ण विचार बहुत महत्व रखता है, किस कोई भी भाषा हो चाहे, लेकिन उसका जो वर्ण विचार है वो बहुत ही मायने रखता है, बहुत ही महत्व रखता है। किसी भी भाषा के व्याकरण ग्रंथ में इन तीन तत्वों की विशेष एवं आवश्यकता महत्वपूर्ण होती है। उनमें पहले नंबर पे है वर्ण। वर्ण जिनको हम कहते हैं कि जैसे ए, आ, वो क्या हुए? वर्ण। जैसे वर्ण मैं यहाँ पे लिख के आपको बता देता हूँ, जैसे ए क्या है? वर्ण है। क क्या है? वर्ण है। ख भी क्या है? वर्ण है। ये क्या है सब? वर्ण। सेकंड नंबर पे है शब्द। शब्द क्या होता है? शब्द होता है जैसे कोई भी दो वर्ण मिलके जब कोई नया डेवलपमेंट होता है, कोई भी जैसे दो वर्ण मिले आपस में, जैसे मैं आपको यहाँ एग्जाम्पल बता रहा हूँ, जैसे फॉर एग्जाम्पल का प्लस मैं, क्या बना? काम। तो ये काम क्या हुआ? ये हुआ एक शब्द। इसमें का क्या है? वर्ण है, और मैं भी क्या है? वर्ण है। तो दो वर्णों के आपस के मेल के विकार को क्या कहते हैं? शब्द कहते हैं। और शब्द क्या बना यहाँ पे? काम। वाक्य। वाक्य क्या होता है कि जब दो शब्द आपस में मिलके जो उनके मिलान से जो विकार उत्पन्न होता है उसको क्या कहते हैं? वाक्य कहते हैं। जैसे दो शब्द हुए, राम और आम। फॉर एग्जाम्पल वाक्य की रचना करके मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूं, राम प्लस आम। अब इसका अगर पूरा विकार अपन देखें, मैं विकार का मतलब यहाँ पे आपको बताना देना चाह रहा हूँ कि इसके जंक्शन से इनको आपस में इनके मेल से जो परिवर्तन हो रहा है उसको हिंदी की भाषा में विकार कहते हैं। तो ये जो विकार उत्पन्न हुआ राम प्लस आम, तो एक शब्द हम ले लेते हैं राम और आम, और उससे वाक्य कैसे बनाएंगे कि जैसे राम आम खाता है, तो वो क्या हुआ? एक वाक्य। तो ये तीन जो चीज है ये किसी भी भाषा में या उसके व्याकरण में बहुत ही महत्वपूर्ण इनका रोल होता है, उनका बहुत महत्वपूर्ण उनकी आवश्यकता होती है। फर्स्ट में है वर्ण, सेकंड में शब्द और थर्ड में वाक्य। हिंदी में 22 वर्ण होते हैं, सॉरी बावन वर्ण होते हैं, जिन्हें दो भागों में बांटा गया है। हिंदी में कितने वर्ण होते हैं? हिंदी में बावन वर्ण होते हैं। अच्छा है, मोस्ट है ये चीज आप याद कर सकते हैं कि हिंदी में वर्णों की संख्या कितनी होती है? 52, बावन। और इनको दो भागों में बांटा गया है। इनके भाग कौन से हैं? स्वर और व्यंजन। वर्ण के दो भाग कौन से हैं? स्वर स्वर और व्यंजन। और टोटल जो वर्ण है वो कितने हैं Hindi में? फिफ्टी टू, बावन वर्ण है Hindi में टोटल। स्वर किसे कहते हैं? ऐसी ध्वनियां जिनका उच्चारण करने में अन्य किसी ध्वनि की सहायता नहीं ली जाती, सहायता की आवश्यकता नहीं होती, उन्हें क्या कहते हैं? स्वर कहते हैं। और स्वर, कुल स्वर कितने होते हैं? कुल स्वर ग्यारह होते हैं। स्वर वो शब्द होते हैं जिनके उच्चारण के लिए किसी भी अन्य शब्द की हेल्प लेने की आवश्यकता नहीं होती, उनका उच्चारण स्वयं से ही हो जाता है। जैसे अगर अपन ट्रांसलेट करके देखें ए, तो ए का उच्चारण अपने आप हो जाता है, इसलिए ए एक क्या है? स्वर है। स्वरों की संख्या कितनी होती है? स्वर कुल कितने होते हैं? स्वर कुल ग्यारह होते हैं। अब यहाँ नंबर वाइज मैं आपको बता दे बता रहा हूँ कि ग्यारह स्वर कौन कौन से होते हैं। ए, आ, ई, बड़ी ई, उ, बड़ा उ, ए, ऐ, ओ, औ, री, ऋषि। तो ये टोटल कितने स्वर हुए? ग्यारह। Hindi में स्वरों की संख्या कितनी है? ग्यारह है। और टोटल वर्ण कितने हैं Hindi में? फिफ्टी टू, बावन। तो बावन में से आप ग्यारह माइनस कर दीजिए, बावन में से ग्यारह आपको माइनस करने हैं, जो टोटल बचेंगे वो क्या बचेंगे? व्यंजन। और टोटल स्वर कितने हैं? ग्यारह। अंग एक अनुस्वार है और ए है एक विसर्ग है। जैसे अंग बोले Hindi में ट्रांसलेट किया जाता है ना, अंग ए है, तो अंग अंग क्या है? अंग एक अनुस्वार है। अनुस्वार का मतलब जिसकी ध्वनि अपने नाक से ट्रांसलेट होती है उसको क्या कहते हैं? अनुस्वार। अंग एक विसर्ग है। कोई भी शब्द हो उसके आगे यदि अपन दो बिंदु लगा देते हैं तो उसको वो क्या बन जाता है? विसर्ग। आगे एक वीडियो में पोस्ट करूंगा, उसमें संधि में आपको अच्छे तरीके से ये चीज समझ में आ जाएगी कि ये विसर्ग कैसे बना। अब स्वर को भी दो भागों में बांटा जा सकता है और वो भाग कौन कौन से हैं? ह्रस्व और दीर्घ। स्वरों की संख्या कितनी है टोटल? आपको मैंने संख्या कितनी बताई टोटल स्वरों की? स्वरों की टोटल संख्या है ग्यारह और Hindi में टोटल वर्णों की संख्या है बावन। अब ये जो टोटल ग्यारह स्वर हैं उनको भी यहाँ दो भागों में बांटा गया है, एक है ह्रस्व और एक है दीर्घ। ह्रस्व का मतलब होता है छोटे, है ना, जिनमो जिनको बोलने में जो फर्स्ट में ट्रांसलेट होने में इजीली हो जाते हैं, और दीर्घ जिनका ट्रांसलेट उच्चारण करने में थोड़ा अपने जीभ को जोर देना होता है, वो होते हैं दीर्घ।
जिन स्वरों के उच्चारण में अपेक्षाकृत कम समय लगे उन्हें ह्रस्व स्वर एवं जिन स्वरों को बोलने में अधिक समय लगे उन्हें दीर्घ स्वर कहा जाता है। उन्हें क्या कहते हैं? दीर्घ स्वर कहते हैं। इन्हें मात्रा द्वारा दर्शाया जाता है। ये दो स्वरों को मिलाकर आपस में इनका निर्माण किया जाता है। ये दो स्वरों का मिलान होता है। जैसे आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ए, आई, ओ, औ, ये क्या है? दीर्घ स्वर। तो दीर्घ स्वर, टोटल दीर्घ स्वर कितने हुए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। ये सात क्या हैं? दीर्घ स्वर हैं। और चार क्या हैं? चार क्या हैं? लघु स्वर हैं, जिनको हम ह्रस्व स्वर भी बोलते हैं। व्यंजन क्या होते हैं? जो ध्वनियों स्वरों की सहायता से बोली जाती है उन्हें व्यंजन कहते हैं और इनका आपस में मिलान होता है। जब हम क बोलते हैं तब उसमें क प्लस ए का उच्चारण होता है, क प्लस ए का मिलान होता है। इस प्रकार हर व्यंजन स्वर की सहायता से ही बोला जाता है। हर व्यंजन किसकी सहायता से बोला जाता है? स्वर की सहायता से। कोई भी व्यंजन हो उसके निर्माण में स्वर का मुख्य रोल होता है। एक स्वर और एक व्यंजन मिलने से ही व्यंजन का निर्माण होता है। इन्हें पांच वर्गों तथा स्पर्श, अंतस्थ एवं उष्ण व्यंजनों में विभाजित बांटा गया है, विभाजित किया गया है। अब स्पर्श व्यंजन कौन से हैं देखिए। अब मैंने यहाँ पे आपको पूरा एनालिसिस करके ये एक वीडियो बनाया है, आप इसको लास्ट तक सुनते रहिए, जिससे आपको ये जो वर्ण विचार है ये बहुत अच्छी तरीके से आपको समझ में आ जाएगा और इसमें से कोई भी क्वेश्चन आता है तो वो आपका गलत नहीं होगा। स्पर्श जो व्यंजन है वो कौन कौन से हैं देखिए। क वर्ग है, क वर्ग में क्या है? स्पर्श वर्ग है क वर्ग का। क, ख, ग, घ, ड, ये क्या है? स्पर्श व्यंजन। च वर्ग, च वर्ग भी क्या है? स्पर्श व्यंजन है। च, छ, ज, झ, न, ये क्या है? ये है च वर्ग। च वर्ग के व्यंजन हैं च, छ, ज, झ, न। अब है ट वर्ग। ट वर्ग के व्यंजन देखिए कौन कौन से हैं? ट, ठ, ड, ढ, ण। तो ये कितने व्यंजन हैं? पांच व्यंजन हैं। अब आते हैं, हम बात करते हैं त वर्ग की। त वर्ग के कौन कौन से व्यंजन हैं?
त, थ, द, ध, न। अब आते हैं प वर्ग पे। प वर्ग के कौन कौन से व्यंजन हैं? प, फ, ब, भ, म। ये जो टोटल जो है ये व्यंजन की वर्णमाला है। क से लेकर क वर्ग से लेकर क से लेकर कहाँ तक है? प तक। क से लेकर क से लेकर प तक वर्गमाला है ये। इनमें व्यंजन आपको बताए गए हैं कि क, ख, ग, घ, ड, ये क वर्ग का, च, छ, ज, झ, ण ये च वर्ग, ट, ठ, ड, ढ, ण ये ट वर्ग, त, थ, द, ध, न ये त वर्ग, और प, फ, ब, भ, म ये है प वर्ग। अंतस्थ कौन कौन से हैं? अंतस्थ व्यंजन। अंतस्थ जो व्यंजन है वो है ये, रे, ल, व। तो अंतस्थ व्यंजन कौन कौन से हैं? अंतस्थ हैं ये, रे, ल, व। एक बार दोबारा याद कीजिए, अंतस्थ व्यंजन कौन कौन से हैं? अंतस्थ व्यंजन ये, रे, ल, व। ऊष्म, ऊष्म व्यंजन जिनका बोलने में थोड़ा उच्चारण जब हम करते हैं तो थोड़ी गर्म हवा महसूस होती है जीव को, जीव्या को जब गर्म हवा महसूस होती है तो उसको कहते हैं ऊष्म। ऊष्म है स, स, श, है। स चार हैं, चार ही अंतस्थ व्यंजन है और चार ही ऊष्म व्यंजन है। श, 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 है। अब देखिए संयुक्ताक्षर। संयुक्ताक्षर क्या होते हैं? संयुक्ताक्षर का मतलब होता है जब दो अक्षर आपस में मिलकर किसी तीसरे अक्षर का निर्माण करते हैं उसे कहते हैं संयुक्ताक्षर। संयुक्ताक्षर भी तीन होते हैं और ये जो संयुक्ताक्षर हैं ये अगर देखा जाए तो चार होते हैं संख्या में। अब इसमें देखिए क प्लस स त्रय, ते प्लस रे त्रय, जय प्लस ण ग, है ना, ये जो हैं ये संयुक्ताक्षर हैं। और तीन नए अक्षर हैं श प्लस र श्र, जैसे श्रमिक में प्रयुक्त होता है।
ड, ड क्या है? जैसे सड़क में, सड़क में जो प्रयुक्त होता है वो क्या है? ड व्यंजन। और ठ व्यंजन क्या है? जैसे पढ़ाई में ढ, पढ़ाई में जो प्रयुक्त होता है वो क्या है? ढ व्यंजन। हिंदी वर्णमाला में कुल बावन अक्षर हैं, ये पहले भी हम पढ़ चुके हैं कि टोटल जो वर्ण है वो कितने हैं? बावन है, फिफ्टी टू, जिसमें से ग्यारह स्वर और एक ग्यारह जो है वो क्या है? स्वर हैं, एक अनुस्वार, एक विसर्ग, और जो बाकी के जो हैं वो तैतीस व्यंजन तथा तीन संयुक्ताक्षर हैं। तैतीस क्या हैं? व्यंजन है। देखिए तैतीस व्यंजन, ग्यारह स्वर, कितने हुए? चौवालीस। टोटल संख्या क्या है? बावन। तो बावन माइनस चौवालीस। अब ये जो बाकी के जो वर्ण बच गए इसमें से एक अनुस्वार, एक विसर्ग, तीन संयुक्ताक्षर और तीन नए शब्द हैं। ऐसे करके टोटल जो वर्ण हुए वो कितने हुए? फिफ्टी टू, बावन। अब व्यंजनों का उच्चारण, क वर्ग, क ख ग घ ड। अब कंठ से जो उच्चारित जो वर्ण होते हैं वो देखिए कौन कौन से जो कंठ से उच्चारित होने वाले वर्ण है। च वर्ग है, च वर्ग जो है वो कंठ से उच्चारित होता है। च छ ज झ ण। च वर्ग कहाँ से उच्चारित होता है? कंठ से उच्चारित होता है च वर्ग। च छ ज झ ण। तालु से उच्चारित होने वाले जो वर्ण हैं वो देखिए कौन कौन से हैं। तालु से जो उच्चारित होता है वो होता है ट वर्ग। ट वर्ग कहाँ से उच्चारित होता है? तालु से। इसमें कौन कौन से वर्ण आते हैं? ट, ठ, ड, ढ, ण। मूर्धा से उच्चारित होने वाले शब्द यानी कि मुंह से उच्चारित होने वाले शब्द कौन से हैं? इनमें कौन सी वर्णमाला आती है? त वर्ग। त, थ, द, ध, ण, ये आते हैं मूर्धा से उच्चारित होने वाले वर्ण या वर्ण जो है वो जैसे च वर्ग है, ट वर्ग है, प वर्ग है, इनसे वर्ण बने हुए होते हैं। दंत से उच्चारित वर्ण कि दंत से कौन से उच्चारित होते हैं वो वर्ण कौन कौन से हैं? दंत से वर्ण जो उच्चारित होने वाली जो श्रृंखला है वर्ण की वो है प वर्ग। इसमें वर्ण जो आते हैं वो है प, फ, ब, भ, म।
ओष्ठ से उच्चारित होने वाले वर्ण कौन से हैं? ओष्ठ से उच्चारित होने वाले वर्ण हैं, इन्हें आठ भागों में बांटा गया है। और ओष्ठ से जो उच्चारित होते हैं उनको कितने भागों में बांटा गया है? आठ भागों में बांटा गया है। इनमें स्पर्श वर्ण है क, ख, घ, ढ, ढ, त, थ, द, ध, प, फ, ब, भ। स्पर्श संघर्षी कौन से हैं? जिनको उच्चारण करने में जीवा को और मुंह को, तालु को संघर्ष करना होता है, वो कौन से हैं? स्पर्श संघर्षी। च, छ, ज, झ। संघर्षी कौन कौन से हैं? फ, स, ह, ज, स। अनुनासिक कौन से हैं? ढ, त्र, न, न, में। पार्श्विक कौन सा है? ल। पार्श्विक वर्ण कौन सा है? ल वर्ण पार्श्विक होता है। मोस्ट है क्योंकि ये अकेला ही एक ऐसा वर्ण है जो कि पार्श्विक होता है। परकंपित शब्द कौन, वर्ण कौन सा है? रे। पर, परकंपित कौन सा है? रे। उत्लिखित कौन सा है? ढ और ढ। अर्धस्वर कौन से हैं? ये और व। ये और व कौन से वर्ण हैं? अर्ध स्वर। बाह्य प्रयत्न के आधार पर संपूर्ण व्यंजनों को दो भागों में विभाजित किया गया है। उनमें पहले नंबर पे जो है वो है अल्पप्राण और दूसरे नंबर पे है महाप्राण। अल्पप्राण का मतलब होता है जिन वर्णों का उच्चारण करते समय मुख से निकलने वाले श्वास की मात्रा अल्प रहती है वह अल्पप्राण होते हैं, कहलाते हैं, और जिनमें अधिक लगता है उन्हें क्या कहते हैं? महाप्राण। प्रत्येक वर्ण समूह का पहला, तीसरा, ये देखिए सूत्र है ये कि प्रत्येक वर्ण समूह का पहला, तीसरा, पांचवा वर्ण, पहला वर्ण, तीसरा वर्ण और पांचवा वर्ण अल्प प्राण होता है। ये क्या होते हैं? अल्प प्राण। और जिन वर्णों का उच्चारण करते समय मुख से निकलने वाले श्वास की मात्रा अधिक रहती है उसे क्या कहते हैं? महाप्राण। उसे कहा जाता है महाप्राण। प्रत्येक वर्ण समूह का दूसरा वर्ण, चौथा वर्ण, तथा सभी ऊष्म वर्ण क्या होते हैं? महाप्राण। स्वर तंत्रियों के आधार पर घोष, सघोष, नाद या गुंज, जिन वर्णों का उच्चारण करते समय गूंज स्वर तंत्र में कंपन होती है उसे क्या कहते हैं? घोष। और जिनमें नहीं कंपन उत्पन्न होती उसे क्या कहते हैं? अघोष। सभी स्वर घोष होते हैं। ये इंपॉर्टेंट बात है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि सभी स्वर क्या होते हैं? घोष होते हैं। और इनकी संख्या कुल कितनी होती है? तीस होती है। क वर्ग, च वर्ग आदि वर्णों के अंतिम तीन वर्ण जैसे घ, घ, ड, ज, झ, ज, ट आदि या य, र, ल, व, स, स, है घोष वर्ण होते हैं। अघोष कौन से होते हैं? इन वर्णों के उच्चारण में प्राणायु में प्राणवायु में कंपन नहीं होती। जब अघोष का उच्चारण किया जाता है तो प्राण आयु में कोई भी किसी भी कंपन उत्पन्न नहीं होती किसी भी प्रकार की। जैसे जिह्वा से मुंह से जब उसका उच्चारण उच्चारण किया जाता है तो उसमें कोई भी कंपन उत्पन्न नहीं होती, अतः कोई गूंज न होने के कारण यह घोष वर्ण कहलाते हैं। और इनकी कुल संख्या कितनी है? तेरह। टोटल इनकी संख्या कितनी है अघोष की? तेरह है। सभी वर्णों के पहले और दूसरे वर्ण क, ख, क, ख, च, झ, स, स, है आदि सभी वर्ण क्या हैं? अघोष वर्ण हैं। अनुनासिक क्या होते हैं? अनुनासिक नाक का सहयोग रहता है, जैसे अंग, आ, ई, उ आदि क्या है? ये सब अनुनासिक हैं। ये एक शब्द कौन से हैं? सब अनुनासिक हैं। अब देखिए इनके जो महत्वपूर्ण जो कुछ बात है, कुछ टॉपिक है, उसकी भी हम यहाँ चर्चा कर लेते हैं कि इसमें जो महत्वपूर्ण वो क्या है। स्वराघात तथा बलाघात का संबंध शब्दों के उच्चारण के समय वर्ण पर पड़ता है। इसके द्वारा शब्दों को समझने की चेतना आ, सामने आती है। शब्दों का उच्चारण करते हुए किसी वर्ण पर अधिक बल दिया जाता है, इसे स्वराघात कहते हैं। यह बल स्वर पर अधिक होने के कारण स्वराघात कहलाता है। बलाघात का प्रभाव वर्णों के बदले शब्दों पर पड़ता है। बलाघात का विशेषण के समान अर्थ का निवारण और परिवर्तन में सहयोग सहायता प्रदान करता है। तो ये जो वीडियो था ये अपना टोटल वर्ण विचार का था। इसमें कंप्लीट वर्ण विचार आ गया है। इसमें से आपको एक दो क्वेश्चन अवश्य मिल जाएंगे। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। आप कमेंट अवश्य लिखें कि आपको किस प्रकार का नेक्स्ट वीडियो आपको चाहिए, उसमें आपको कौन से टॉपिक से रिलेटेड आपको वीडियो चाहिए, उसी पे मैं आपको बना के पोस्ट करूंगा। और आप घंटे के निशान पर क्लिक अवश्य कर लें, जिससे आने वाला नया वीडियो आपको सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। Thank you so much, all the best.